Hello dosto, aaj ke is video में मैं आपको बताने वाला हूँ फेसबुक का पासवर्ड कैसे चेंज करते हैं बिना पुराने पासवर्ड के। जी हाँ दोस्तों, अगर अभी अपने फेसबुक का पुराना पासवर्ड भूल चुके हैं और आप अपने फेसबुक का नया पासवर्ड बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। Facebook ka password change करने के लिए सबसे पहले आपको फेसबुक ऐप को ओपन कर लेना है। फेसबुक ऐप ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको ऊपर में राइट साइड में एक थ्री लाइन का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको थ्री लाइन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सेटिंग एंड प्राइवेसी, तो आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक सेटिंग का एक ऑप्शन खुलकर चलाएगा, तो आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का नया इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको एक मेटा का ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पर आपको see more in account centre पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर अकाउंट सेंटर का ऑप्शन खुलकर चलाएगा। उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, तो आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा चेंज पासवर्ड, तो आपको चेंज पासवर्ड पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका फेसबुक का आईडी दिखेगा, जिस भी आईडी का आप पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं उस आईडी को यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मेरा यहाँ पे एक ही अकाउंट है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, तो मैं इस अकाउंट को सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप करेंट पासवर्ड डालकर यहाँ पे नया पासवर्ड डालकर आप पासवर्ड को चेंज कर सकते हो। बट हमें पुराना पासवर्ड याद नहीं है तो आप पासवर्ड को कैसे चेंज कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फॉरगेट योर पासवर्ड, तो आपको फॉरगेट योर पासवर्ड पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक नया पेज देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आपका ऊपर में आपका ईमेल आईडी दिखेगा और अगर आपका मोबाइल नंबर ऐड होगा तो आपको मोबाइल नंबर नीचे में दिखाई देगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद मेरे इसी ईमेल आईडी पर कोड जो कि सेंड किया जाएगा, अगर आप मोबाइल नंबर सेलेक्ट करते हो तो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा।
दोस्तों
तो मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी सेलेक्ट किया हूँ तो मेरे जीमेल ऐप पे कोड सेंड किया जाएगा, तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे लोडिंग लेगा, तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो मेरे इस ईमेल आईडी पर जो कि ये कोड सेंड किया गया है, देख सकते हो यहाँ पे सिक्स डिजिट का कोड सेंड किया गया होगा। तो मेरे जीमेल आईडी पर कोड आ चुका है, तो मैं यहाँ पे जीमेल आईडी को ओपन कर लेता हूँ। जीमेल आईडी ओपन करने के बाद जैसे ही ओपन बाद यहाँ पर देख सकते हो फेसबुक की तरफ से कोड आ चुका है, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ।
के कीजिए।
क्लिक करने के बाद आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पे कोड आ चुका है, तो मैं इस कोड को यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ से आपको फेसबुक ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको उस कोड को यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे पेस्ट पे क्लिक कर देता हूँ, तो पेस्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
कंटिन्यू पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पे नया पासवर्ड बनाने का ऑप्शन यहाँ पर आ चुका है।
करने के बाद।
तो यहाँ पर आपको एक नया पासवर्ड बना लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे नया पासवर्ड बना लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पे मैंने एक नया पासवर्ड यहाँ पे डाल दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको एक बॉक्स दिखेगा, तो यहाँ पर आपको इस बॉक्स पे टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद आपका जो पासवर्ड है और दोस्तों यहाँ पे चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों हमारा जो पासवर्ड है वो दोस्तों यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो मैंने आपको पासवर्ड चेंज करके दिखा दिया है। तो आप इस तरीके से फेसबुक का अगर आप पासवर्ड भूल चुके हैं तो आप इस तरीके से पासवर्ड को चेंज करके आप अपने पासवर्ड को पता कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।